आज मैं आपको सिखाऊंगी कुछ ऐसे सीक्वेंस जिनका अभ्यास अगर आप निरंतर करते रहते हैं तो आपकी बॉडी की स्ट्रेंथ, स्टैमिना तो डेवलप होगा ही होगा आप बर्ण करेंगे अच्छी खासी कैलोरी जो की मदद करेगी आपकी बॉडी का फैट रोड्यूस करने में, आपका वेट कम करने में, साथ ही इन अभ्यासों को करने से आपकी बॉडी बहुत अच्छी तरीके से टोन होंगी, ट्रस्ट मी आप सभी से गुजारिश है कि चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो को देखते देखते चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और मेरा प्रयास पसंद आ रहा है और ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा कैसे एक्टिवेट कर देता है दोनों पैर की एडियों को और अंगुठों को एक दूसरे के साथ जोड लेंगे दोनों हाथ की उंगलियों को एक दूसरे के साथ ऐसे फसा लेंगे और दोनों हाथों को ऐसे सर के उपर रखेंगे और फिर उसके बाद धीरे से अपने palms को turn कर देंगे आस्मान की तरफ छट की तरफ और अपनी एडियों को उठाते हुए पूरे शरीर को ऐसे आस्मान की तरफ छट की तरफ खीचेंगे ऐसे खीचें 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 जरा और जोर से खीचें now turn your palms towards your head और फिर उसके बाद यह अभ्यास दो बार और करेंगे सांस ले एडियों को उठाएं पूरे शरीर को खीचें और सांस छोड़ते हुए वापस से अपने palms को अपने सर के उपर एक बार और सांस ले और सांस में कम से कम अपने कंथे जितना फासला कर ले और इसके बाद हम side by side stretches भी कर लेते हैं अपने left हतेली को left thigh पर रखें right हाथ को आसमान की तरफ या छट की तरफ खीचें सांस ले और सांस छोड़ते हुए इस तरीके से अपने left side bend हो जाएं और आसमान की तरफ देखें या छट की तरफ देखें फिर उसके बाद सांस ले और यही right palm को अपनी right thigh के उपर रखें left हाथ को आसमान की तरफ या छट की तरफ खीचें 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 और फिर उसके बाद right side ऐसे bend हो जाएं ऐसे यही अभ्यास दो बार और right और दो बार और left करेंगे सांस लेते हुए हाथ को खीचें सर के उपर और bend हो जाएं left side और फिर उसके बाद दूसरी side यही अभ्यास करेंगे अपने left हाथ को सर के उपर छट की तरफ आसमान की तरफ खीचां और नीले आसमान की तरफ उपर देख रहे हैं चुकि आज मैं shoot outdoor कर रही हैं इसलिए बार बार मुझे आसमा की तरफ या च्छत की तरफ कहना पड़ रहा है तो आप ध्यान दीचेएगा कि हाथ को जितना हो सके उपर की तरफ खीचें चाहे आप खुले आसमान के नीचे अभियास कर रहे हो चाहे आप अपने कमरे पर अभियास कर रहे हो इस तरीके से अब जरा करते हैं spinal twist दोनों कि सिर्फ आप अपनी बॉड़ी को मूव कर रहे हैं ऐसे पीछे देखें जितना हो सके ऐसे पीछे देखें इस तरीके से इस तरीके से यह हो गया अभियास अब जरा अपने पैरों को ऐसे हलका हलका जटका दे इस तरीके से दूसरे पैर को भी जटका दे अब जरा अभिया सबसे पहले बहुत इसी तरीके से अभ्यास कैसे करेंगे तो यह मेरी मैट का हो गया सेंटर यह हो गया राइट एंड और यह हो गया लेफ्ट एंड तो मैं लेफ्ट एंड में आके खड़ी हो जा रही हूँ और अपने दोनों हथेलियों को अपनी थाई के साथ लगाके अलर्ट है एक्टिव है ऐसे जुके हुए नहीं खड़े होंगे है ना हमेशा सीधे खड़े होंगे दोनों पाम्स को बॉड़ी के साइड में रखेंगे सामने देखेंगे अपनी सासों को अबजर्व करेंगे सास ले और सास छोड़ते हुए ऐसे सामने जुक जाएं सामने जुकने के बाद दोनों हतेलियों को मैट पर रखें चाहें तो घुटनों को थोड़ा सा बेंड कर लें अगर घुटने सीधे ना हो और अगर घुटने सीधे हो जाएं हैं स्टिफ नहीं है तो ऐसे घुटने को सीध में पर और अब्यास को जब आप थोड़ा सा और फास्ट करते हैं तो कैसे करेंगे सांस लें और चाहें तो सांसों को नॉर्मल्मल रखें ढीडीः जिस रौफ करते हुचे त्रॉपर मैट करते हुए वाक करें फिर वाक करते हुए वापस खड़े हो गए और इस अभ्यास को पांस से दस बार रिपीट करें और फिर उसके बाद ऐसे वॉक करते हुए ऐसे खड़े हो जाए तो यह सिखाया मैंने आपको आधा अभ्यास अब इसके आगे एक लेवल और जाएंगे तो खड़े हो गए सांस लिया सांस चोड़ा फॉवर्ड बेंड हो गए उंगलियों को ऐसे मैट पर मत रखिएगा हथेलियों को मैट पर रखिएगा और पूरा प्रापर वॉक करते हुए हाई प्लैंक पोजीशन पे आगे फिर walk करते हुए धीरे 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 ऐसे दोनों palms के बीच में आ गए अपने माथे को घुटने की तरफ ऐसे drop किया और फिर खड़े हो गए सांस लिया, सांस छोड़ा फिर से bend forward और फिर उसके बाद वापस से walk करते हुए high plank position पे असे आएं फिर वापस से walk करते हुए ऐसे खड़े हो जाएं तो दो बार और अभ्यास देखें और इसी अभ्यास को आपको कम से कम 5 बार या 10 बार repeat करना है तो अब थोड़ा सा fast करेंगे इसको तभी थोड़ा सा हमारी heartbeat तेज होगी और शरीर में calories जो है वो burned होगी अब चलिए शुरू करते हैं bend forward, walk forward, high plank, walk forward, खड़े हो जाएं, फिर सामने जुग जाएं, फिर walk करें, फिर से walk back और खड़े हो जाएं इसी को थोड़ा fast करते हुए अभ्यास करें इस तरीके से, high plank आए, walk forward और खड़े हो जाएं इसी तरीके से इस अभ्यास को 5-10 बार जब आप repeat करेंगे तो आपकी body की अच्छी खासी जो calories है वो burn होगी तो ये मैंने बहुत simple, बहुत easy तरीके से आपको किस तरीके से walk करना है अब जो है इस अभ्यास को मैं थोड़ा सा और challenging बनाऊंगी सास ले, सास छोड़े और सासों का विशेश ध्यान रखे, सास लेते और छोड़ते रहे Jump up, bend forward, high plank position, jump करेंगे दोनों palms के बीच में फिर, jump up, bend forward, jump back, walk back, jump up, bend forward, walk forward, jump forward and jump up, bend forward, jump back, walk back, jump up, bend forward, walk forward, jump forward, jump up, bend forward, jump back and walk back तो अब relax करते हैं तो इसका अभ्यास आप पांच बार, दस बार जितना करना चाहें करें और relax करें नाक से सास ले, मुझ से सास छोड़े हर एक सेट के बाद proper relax करें बहुत से लोग क्या करते हैं रिगरसली प्राक्टिस करते तो कुछी देर में क्या होता है ठक जाते हैं लेकिन जब आप एक बार अभ्यास करने के बाद बीच में relax करते हैं रुकते हैं तो इससे क्या होता है आप जादा से जादा अभ्यास कर सकते हैं और जादा से जादा अभ्यास करेंगे तो उतनी ही आपकी शरीर की उर्जा जो है उसकी खपत होगी कैलोरीज बर्ण होगी अब हम बढ़ रहे हैं आगे के अभ्यास की तरफ अब हम अपनी अपर बॉड़ी को स्प्रेंदन करेंगे ठीक है तो इस तरीके से खड़े होगे दोनों पाम्स को बॉड़ी के साइड में रखा तो जंप अप हायार बेंड फॉवड वाक फॉवड हाई प्लाइंग पोजिशन पर आने के बाद फिर उसके बाद डाउनवर्ड फेसिंग डॉग में आ जाएं ऐसे और डाउनवर्ड फेसिंग डॉग में आने के बाद अपने ऑपोजिट टोस को टैप करेंगे कैसे वाइव फाइव फाइव फोर फोर थ्री थ्री टू टू 1 and 1, फिर से high plank position पे आएं ऐसे, फिर उसके बाद jump forward and jump up, bend forward, jump back और फिर उसके बाद walk back और jump up, तो यह हुआ एक round, इसको आप चाहें तो slow कर लें, इसको चाहें तो आप fast कर लें, completely आपके उपर है, number of round और speed, completely आपके उपर है, चलिए दो बार और, सास लें, सास छोड़े, jump up, bend forward, walk forward, high plank, downward facing dog, tap opposite toes, five, five, four, four, three, three, two, two, one and one, high plank position, jump forward, jump नहीं कर सकते, तो walk करें, जैसे पिछली प्रैक्टिस में बताया था, and jump up, bend forward, high plank position ऐसे walk करें, या कि फिर jump back and walk back, come on, jump up, bend forward, walk forward and high plank to downward facing dog, five, five, इसको आप 10 counts सक भी कर सकते हैं इस तरीके से, ऐसे, ऐसे, two, two, one and one, then jump forward, jump up, bend forward, jump back, walk back and relax, काफी मज़ा आ रहा है, यह सारे के सारे अभ्यास करके, I am sure आप भी जबी अभ्यास कर रहे होंगे, आप भी बहुत इंजॉय करेंगे, प्रैक्टिस को, रिलाक्स करें, चले, अब रेस्ट कर लिया है, 10 सेकेंड, एक मीनाट जितना आपको रेस्ट करना है, उतना रेस्ट करें, अपर बाडी को हमने opposite toes को tap करके, अभ्यास कर लिया, अब ज़रा lower body पर काम करते हैं, तो बापस से अपनी मैट के left end पर खड़े हो गए हैं, पहले एक round धीरे करते हैं अभ्यास, सास ले, सास छोड़े, jump up higher, bend forward, walk forward, high plank position, high plank position से downward facing dog, downward facing dog से अपने left pair को ऐसे center पर लेके आएं, right pair को ऐसे छट की तरफ या आसमान की तरफ उठाएं, hold करें, 5, 4, 3, 2, 1, और अब अपने right pair को ऐसे mat पर रखें, और right pair को center पर लेके आएं, और अब अपने left pair को ceiling की तरफ, छट की तरफ या आसमान की तरफ उठाएं, और अपने right एड़ी को देखें, 5, 4, 3, 2, and 1, फिर उसके बाद दोनों पैरों को mat पर रखें, jump forward, jump up, bend forward, jump back and walk back, फिर से अब दो राउंड थोडा फास्ट, jump up, bend forward, walk forward, high plank position, downward facing dog, left foot center, right foot up towards the ceiling, 5, 4, 3, 2, and 1, फिर left pair, 5, 4, 3, 2, 1, jump forward, jump up, bend forward, jump back, high plank position से, walk back, jump up एक बार और, bend forward, walk forward, और downward facing dog, hold करें यहां पर अपने पॉस्चर को, left center, right up towards the ceiling, 5, 4, 3, 2, and 1, राइट को मैट पर रख दे, left को उठाएं और होल्ड करें, 5, 4, 3, 2, 1, फिर उसके बाद, jump forward, jump up, bend forward, jump back and फिर उसके बाद, खड़े हो जाएं, 5 या 10 बार रिपीट करने के बाद, rest करें, तो अब हमने आराम कर लिया है, rest कर लिया है, जितना देर आप आराम करना चाहिए, बहुत लंबी देर तक भी आराम ना करें, इससे बाड़ी जो है, वो थंडी होने लगती है, अब हम टार्गेट करेंगे अपनी abdomen को, ठीक है, अब्डोमन को टार्गेट करेंगे, तो सबसे पहले हम जो अभ्यास कर रहे हैं, mountain climber का, वो बहुत धीरे अभ्यास करेंगे, और इसको इसी पूरे की पूरे सीक्वेंस के साथ अभ्यास करेंगे, फिर से खड़े हो गए, jump up, bend forward, walk forward, high plank position पे आ जाएं, और high plank position पे आने के बाद, slow करेंगे, अभ्यास कैसे, एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आट, नौ, दस, और फिर उसके बाद, या तो jump करें, या ऐसे walk कर लें, खड़े हो जाएं, jump up, bend forward, फिर से walk back करें, ऐसे high plank, और फिर walk करें, और फिर खड़े हो जाएं, और jump करें, एक राउंड बहुत slow अभ्यास बता दिया, आप दो राउंड ज़रा, like back to back, rapid करते हैं, तो इनके repetition जब आप बढ़ाएंगे, तो automatically बहुत advanced practice हो जाएगी, jump up, bend forward, walk forward, high plank position and begin, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 and 1, jump forward, jump up, bend forward, jump back and walk back and jump up, bend forward, walk forward, high plank, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 and 1, jump forward, jump up, bend forward, jump back and walk back and jump up, relax, take rest. अब आराम से जब आप अभ्यास पूरा खतम कर ले, तो अपनी योगा मैट पर लेट जाएं, लेटना, रेस्ट करना is really important. तो अगर आप मेरी निग्रानी में रहके योग का अभ्यास करना चाहते हैं, तो आप सभी का स्वागत है मेरी ओनलाइन योगा क्लासेस में. इन उनलाइन योगा क्लासेस को जूम के माध्याम से सुबह साथ बजे से आट बजे कंड़े किया जाता है, अगर आप बिगनर हैं, अगर आप को कोई हेल्थ कंडिशन हैं, जैसे कि थाइराइड है, डाइबिटीज है, पीसी ओडी, पीसी ओएस की समस्या है, हाई ब्लड प्रॉस्टेट का प्रॉबलम है, या कि फिर अत्यदिक स्ट्रेस रहता है, रात में नीन नहीं आती है, तो ये जो क्लासेस हैं, वो हाईली बेनिफीशियल है आपके लिए, क्योंकि एक्जिस्टिंग जो स्टुडेंट है, उनको इन क्लासेस से बहुत जादा मदद मिल रह अगर किसी कारण से ये जूम क्लासेस आप जॉइन नहीं कर पा रहे हैं, तो आप मेरे द्वारा डवलब किये हुए कुछ कोर्स, योगा फॉर बिगनर्स का कोर्स, या कि फिर योगा और प्रानयाम का जो कोर्स हैं, आप इसको पर्चेस कर सकते हैं, इन कोर्सेस को जब अगर आप बिगनर्स हैं तो घॉबराइए बिलकुल नहीं, क्योंकि हर एक अभियास को बहत ही अच्छी तरीके से मॉडिफाई और एजी तरीके से हर एक क्लास में भी बताया जाता हैं और कोर्सेस में भी बताया गया हैं। har tiefint ग्लासेस के बारे में और प्रानले और ओपारे में सारी की सारी डीतेल प्रोवाइड कर दी जाएगी. तो देखा आपने कितनी आसानी से मैंने स्टेब भाइ स्टेब इस सारे सीक्वेंस आपको सिखाएं ताकि आप अपने से इन अभ्यासों को कर सकें और इन अभ्यासों से बहुत सारे लाब पा सकें. अगर आप चाहते हैं इन फ्यूचर आपके सजेस्ट किये हुए किसी टॉपिक पर मैं वीडियो बनाऊ तो मुझे बहुत खुशी होगी आप नीचे मुझे कमेंट करके बताइए कि इन फ्यूचर आप कौन-कौन से टॉपिक्स पर वीडियो देखना चाहेंगे आप सबी से गुजारिश है कि जाने से पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजेगा और इस वीडियो को भी लाइक कर दीजेगा और इस वीडियो के लिंक को कॉपी करके अपने दोस्तों और रिष्टदारों के साथ भी खूब शेयर कीजेगा निरंतर योग का अभ्यास करते रहे क्योंकि इसी से आपको लाब मिलने वाला है अपना और अपने परिवार का खूब खयाल रखिए नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही मिलती हूँ नमस्ते अपना तो कि अपना ग। प्वीय।